Welcome to Mastermind Of Gk. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में Bihar police fireman के लिए 100 प्रश्नों का फुल practice set देखेंगे जो नया सिलेबस के अनुसार है। फ्रेंड्स, इसमें आपको 100 प्रश्न है जिसमें आपका मैथ का सेक्शन के छोड़ करके हिंदी, अंग्रेजी और जीके जीएस का सोल्यूशन मैं बताऊंगा। चैनल पर पहली बार विजिट करना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा लिया फ्रेंड्स, ताकि महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। साढ़े आठ बजे से मैं अपना दूसरा चैनल पर लाइव क्लास आता हूँ फ्रेंड्स, स्टडी फॉर कंपटीशन, तो उस पर आप लोग लाइव क्लास में साढ़े आठ बजे जरूर जुड़िएगा। उस चैनल का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साढ़े आठ बजे लाइव क्लास वहाँ पे जरूर करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, गेस करते चलिएगा फ्रेंड्स, फटाफट करते हैं। सौ प्रश्न है। पहला नंबर सवाल आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा रबर के वल्केनाइजेशन में प्रयोग किया जाता है? गेस करते चलेगा। पहला का जो करेक्ट आंसर होगा क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी, सल्फर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, सवाल नंबर दो को देखिए, आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? दो नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या हुआ फ्रेंड्स? तो देखिए, आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, गेस कर लिए होंगे, तो आपका रेटिना पर बनता है, यानी दृष्टि पटल पे। ऑप्शन नंबर डी दो का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर तीन है, कास्टिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तीन नंबर सवाल का सही जवाब क्या होगा, फटाफट गेस करते चलिएगा। तीन का जो करेक्ट आंसर होगा option number C, sodium hydroxide को कास्टिंग सोडा कहा जाता है। ठीक है, चलिए अगला नंबर सवाल को देखते हैं। चार नंबर सवाल है आपका कि डिप्लोपिया, ठीक है, डिप्लोपिया नामक बीमारी मानव के किस अंग से संबंधित है? चार का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो चार का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, आंख से संबंधित है। डिप्लोपिया है जो आपको आंख से संबंधित बीमारी है। पांच नंबर सवाल को देखिए कि स्याही बनाने में कौन सा अम्ल काम में लाया जाता है? स्याही बनाने में गेस करिए। पांच का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो पांच का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, फ्यूरिक अम्ल। फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग स्याही बनाने में किया जाता है। पांच का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। छह नंबर सवाल देखिए, अंग्रेजी सेक्शन से है कि choose the correct passive form of the sentence given below. इसको पैसिव वॉइस में आपको बनाना है। When do you take milk, यानी आप दूध कब पीते हैं? तो छह नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर होगा option number B, when is milk taken by you, option number B इसका करेक्ट आंसर होगा। सात नंबर सवाल को देखिए, choose the correct option from the choose given, ठीक है, यहाँ पर I want क्या होगा, I want to run होगा, I am running होगा, I want running या I want to run होगा। सही आंसर होगा I want to run, मैं दौड़ना चाहता हूँ। ऑप्शन नंबर ए सात का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आठ नंबर सवाल को देखिए, choose the correct indirect speech of the given sentence, he said what a beautiful place it is. तो इसको इनडायरेक्ट स्पीच में चुनना है फ्रेंड्स। तो आठ नंबर सवाल का करेक्ट आंसर होगा option number B, he exclaimed with wonder that it was a very beautiful place. आठ का correct correct answer option number B हो जाएगा। नौ नंबर सवाल को देखिए, Choose the suitable verb form to fill in the blanks. यहाँ पर क्या भराएगा, इट खाली स्थान हॉट टुमारो। देखिए टुमारो आपका फ्यूचर का बता रहा है फ्रेंड्स, यानी it will be hot tomorrow. Option number B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर दस को देखिए, आई लिविंग हेयर सिंस दो कितना 2014। देखिए परफेक्ट प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस का ये वाक्य है फ्रेंड्स, जिसमें क्या होगा कि मैं मतलब 2014 से यहाँ रह रहा हूँ, तो I have been living हो जाएगा। I have been living here since 2014, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा दस का। ग्यारह नंबर सवाल को देखिए कि किसी निकाय को एक समान वृत्तीय गति में चलने में लगने वाले आवश्यक नियत बल को क्या कहा जाता है। ग्यारह नंबर सवाल का होगा अभिकेंद्रीय बल। <clears throat> सॉरी, क्या होगा फ्रेंड्स, अभिकेंद्रीय बल। देखिए इसमें एक इससे दो सवाल और बनता है, एक अभिकेंद्रीय बल होता है फ्रेंड्स, एक अपकेंद्रीय बल होता है। तो जो वृत्ताकार पथ पर कोई वस्तु घूरता है, जैसे मौत कुआँ में जो मोटरसाइकिल चलता है उस पर कौन सा बल कार्य करता है, तो अभिकेंद्रीय बल कार्य करता है। और जैसे वॉशिंग मशीन हो गया, दूध से अब मक्खन निकाला जाता है, इसमें अपकेंद्रीय बल कार्य करता है, तो ये भी याद रखिएगा। तो कह रहा है किसी निकाय को एक समान वृत्तीय गति कर रहा है ना, तो वृत्तीय गति जैसे ही आ जाएगा फ्रेंड्स याद रखिए अभिकेंद्रीय बल उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मौत कुआँ में भी अभिकेंद्रीय बल कार्य करता है। बारह नंबर सवाल आपका है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में योग्य होने के लिए एक व्यक्ति को उच्च उच्च न्यायालय में कितने वर्षों की न्यूनतम अवधि तक का कार्य अनुभव होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट यानी कि सर्वोच्च न्यायालय का अगर वो न्यायाधीश बनना चाहता है तो हाई कोर्ट में उसको कितने दिनों का एक्सपीरियंस होना चाहिए। बारह का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर कम से कम दस वर्ष का होना चाहिए, बी करेक्ट आंसर होगा। तेरह नंबर सवाल को देखिए, किसी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना दो आठ पाँच है, उस तत्व का नाम क्या है, यानी आठ पाँच तेरह दो पंद्रह, तो पंद्रह किसका है फ्रेंड्स, परमाणु क्रमांक। तेरह नंबर सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, फास्फोरस का कितना होता है, पंद्रह होता है। चौदह नंबर सवाल आपका है, बर्फ पानी पर इसलिए तैरती है क्योंकि, बर्फ क्यों पानी पर तैरती है। चौदह नंबर सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बर्फ का घनत्व पानी के अपेक्षाकृत कम होता है। बर्फ का जो डेंसिटी होता है पानी के अपेक्षा कम होता है, इसलिए बर्फ है जो पानी पर तैरता है। सोलह नंबर सवाल को देखें कि समुद्र में डूबी वस्तु का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। आप लोग गेस करते चलिएगा फ्रेंड्स। पंद्रह नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा, सोनार हो जाएगा। सोलह नंबर सवाल को देखिए, रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कहाँ हुआ था। सोलह का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो सोलह का जो रामधारी रामधारी सा दिन, दिनकर जी का जन्म हुआ था वो आपका बेगूसराय में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। सोलह नंबर सवाल का correct answer option number B होगा। सत्रह नंबर स्वर्ण स्वर्ण सस्य पर पदतल लुंठित उपरोक्त किनकी रचना है? ये किनकी रचना है? स्वर्ण सस्य पर पदतल लुंठित किनकी रचना है? सत्रह का करेक्ट आंसर सुमित्रानंद पंत जी का हो जाएगा, ठीक है। अठारह नंबर सवाल, नाक रिझी तन देत मृग नरधन हेतु समेत उपरोक्त दोहा किनकी है? ये दोहा पूछा जा रहा है फ्रेंड्स की किनकी है। चलिए इसका गेस करिए, राइट आंसर क्या होगा? अठारह नंबर सवाल का करेक्ट आंसर होगा कवि रहीम जी की ये आपका दोहा है। अभी हिंदी सेक्शन से प्रश्न चल रहा है फ्रेंड्स। उन्नीस नंबर सवाल है, राम राज्य में कौन सा समास है? उन्नीस का करेक्ट आंसर होगा राम राज्य, ठीक है। राम राज्य में हो जाएगा आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। पतन का विपरीत शब्द बताएं। पतन मतलब क्या होता है? हरास हो गया, इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? उत्थान होगा ना। बीस का correct answer option number A हो जाएगा। इक्कीस नंबर सवाल है, प्रत्यास्था सीमा में अनुदैर्ध्य प्रतिबल एवं अनुदैर्ध्य विकृति के अनुपात को क्या कहते हैं? इक्कीस का करेक्ट आंसर होगा उसे हम यंग गुणांक कहते हैं, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर बाईस को देखिए, एक लोलक का आयाम ए है, एक पूर्ण दोलन में तय की गई दूरी का मान कितना होगा? तो बाईस का जो आपका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए होगा, कितना? फोर ए हो जाएगा, ठीक है। तेईस नंबर सवाल है, सरल लोलक के आवर्तकाल एवं लोलक की लंबाई के बीच ग्राफ होता है, कैसा ग्राफ होता है? सरल लोलक के आवर्तकाल और लोलक की लंबाई के बीच में। तेईस का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, परवलय होता है, ठीक है। कैसा ग्राफ होता है? तो परवलय ग्राफ होता है। तेईस का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। चौबीस नंबर सवाल को देखिए, जब सरल लोलक का आयाम बढ़ाया जाता है तो इसका आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स। चौबीस का गेस करें, राइट आंसर क्या होगा कि एक जब सरल लोलक का आयाम बढ़ाएंगे तो इसका आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका हो जाएगा अपरिवर्तित रहेगा, आवर्तकाल पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। पच्चीस नंबर सवाल को देखिए, एक मीटर लंबे सरल लोलक का आवर्तकाल लगभग होता है कितना सेकेंड का होता है? पच्चीस का तो लगभग आपका दो सेकेंड का होता है, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर छब्बीस को देखिए, दंत चिकित्सक दांतों के आवर्धित प्रतिबिंब देखने के लिए किस प्रकार के दर्पण का उपयोग करते हैं? पहले भी बता चुका हूँ फ्रेंड्स, दंत चिकित्सक हो गया, जितने भी दांत, आँख, कान, नाक के जो भी डॉक्टर रहते हैं वो किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? तो आपका अवतल दर्पण में, क्योंकि अवतल दर्पण में प्रतिबिंब होता है जो फ्रेंड्स वस्तु से क्या हमेशा बड़ा बनता है, इसलिए अवतल दर्पण इसका राइट आंसर होगा। हजामत बनाने के लिए सैलून में प्रयोग कर किया जाने वाला दर्पण है जो वो भी अवतल दर्पण है। उत्तल दर्पण साइड मिरर के रूप में वाहनों में प्रयोग किया जाता है। सत्ताईस नंबर सवाल देखिए कि बल एवं विस्थापन दोनों सदिश है तो कार्य जो बल और विस्थापन का गुणनफल है वह क्या है? देखिए बल और विस्थापन दोनों सदिश है तो कार्य क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? सत्ताईस का यह हो जाएगा अदिश राशि का उदाहरण है, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर सवाल को देखिए, यदि टक्कर में गतिज ऊर्जा की हानि होती है और टक्कर के बाद दोनों पिंड एक इकाई के रूप में चलती है तो कहलाती है, क्या कहलाती है? अट्ठाईस नंबर सवाल का राइट आंसर क्या होगा?
इसका होगा पूर्णतया अप्रत्यास्थ टक्कर, ऑप्शन नंबर बीस करेक्ट आंसर है। अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, फिर से देखें, यदि टक्कर में गतिज ऊर्जा की हानि होती है और टक्कर के बाद दोनों पिंड एक इकाई के रूप में चलते हैं तो कहलाती है पूर्णतया अप्रत्यास्थ टक्कर। उनतीस नंबर सवाल को देखिए, प्रकाश की किरण विचलित नहीं होता है। उनतीस का correct answer option number D होगा, आयताकार पट्टिका की समानांतर सतहों पर अपरिवर्तित होकर निकलने पर है जो विचलित नहीं होती है। प्रकाश की किरण विचलित नहीं होती है, नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। तीस नंबर सवाल को देखें, ऊर्जा उत्पादन के लिए आवश्यक ताप नाभिकीय अभिक्रिया होती है। तीस नंबर सवाल का राइट आंसर क्या होगा? तारों के अंदर ऊर्जा उत्पादन के लिए आवश्यक ताप नाभिकीय अभिक्रियाएं, तो ताप नाभिकीय क्रिया तारों के अंदर होता है, कौन सा होता है? तो नाभिकीय संलयन होता है, ये भी याद रखिएगा। अगला सवाल आपका देखिए मैथमेटिक्स से इकतीस है फ्रेंड्स, चलिए मैथमेटिक्स का सेक्शन छोड़ देते हैं, दस सवाल है जो, उसके बाद में आपको हम लोग देखिए यहाँ से देखते हैं तैंतालीस नंबर सवाल से देखिए कि दक्षिणा प, दक्षिणा पथपति की पदवी पहले किसने ग्रहण की? तो तैंतालीस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, श्री सतकर्णी प्रथम ने दक्षिणा पथपति की पदवी पहले ग्रहण की थी। तैंतालीस का correct answer option number C हो जाएगा। चौवालीस नंबर, कन्नौज राजवंश का संस्थापक कौन था? गेस करिए, कन्नौज राजवंश का संस्थापक कौन था? चौवालीस का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, वासुदेव। पैंतालीस नंबर सवाल को देखिए कि श्रवण श्रवण बेलगोला श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण किसने करवाया था? चलिए इसका आंसर फटाफट गेस करें, तो हो जाएगा क्या? Chamunda Rai, option number D correct answer होगा। चरक संहिता चिकित्सा के किस शाखा से संबंधित है? चरक संहिता, छियालीस नंबर सवाल का गेस करें तो ये आयुर्वेद से संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा छियालीस का। सैंतालीस नंबर सवाल देखिए, कुषाण शासक कनिष्क के राज्याभिषेक किस सन में हुआ था? सैंतालीस का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स कितना? अठहत्तर अठहत्तर एडी में, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अड़तालीस नंबर सवाल आपका, सोमनाथ को जीतकर लौटते समय महमूद कच्छ की खाड़ी के रास्ते क्यों गया था? देखिए आपका जो महमूद गजनवी है जो भारत पर टोटल सत्रह बार आक्रमण किया था फ्रेंड्स, और सोमनाथ का मंदिर 1025 ईस्वी में सत्रहवां बार जब आप जब आक्रमण किया था, लास्ट आक्रमण, तो उस समय उसको लूट लिया था। तो जब लूट करके वो वापस लौट रहा था तो वो महमूद गजनवी था जो आपका कच्छ की खाड़ी के रास्ते से गया था। ऐसा क्यों किया था यही पूछा जा रहा है। तो इसका जो कारण है फ्रेंड्स आपका कि क्योंकि सामान्य रास्ते को भोज परमार ने रोक लिया था, भोज परमार ने रोक लिया था सामान्य रास्ते को, इसलिए वो कच्छ की खाड़ी के रास्ते गया था। अड़तालीस का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। उनचास नंबर सवाल है, मोपला विद्रोह उन्नीस सौ इक्कीस में कहाँ हुआ था? याद रखिएगा मोपला विद्रोह कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ था। और ये कहाँ हुआ था फ्रेंड्स?
तो ये आपका केरल के मलबार तट पर हुआ था ना, यानी उनचास का correct answer option number B होगा। पचास नंबर सवाल आपका, शिमला समझौता उन्नीस सौ बहत्तर पर किनके द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे? याद रखिएगा शिमला समझौता, शिमला एग्रीमेंट कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। तो पचास का जो करेक्ट आंसर होगा option number B, Indira Gandhi एवं जुल्फिकार अली भुट्टो के बीच में आपका शिमला समझौता पे सिग्नेचर हुआ था, ठीक है, हस्ताक्षर हुआ था। ऑप्शन नंबर बी पचास का करेक्ट आंसर है। इक्यावन नंबर सवाल आपका है, निम्नलिखित में से किन पहाड़ियों पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं? इक्यावन का गेस करें तो देखिए उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है ना, तो ये हो जाएगा नीलगिरी की पहाड़ियाँ। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बावन नंबर सवाल को देखें, निम्नलिखित में से लेटेराइट मिट्टी कहाँ पाई जाती है? तो लेटेराइट मिट्टी है जो आपका तमिलनाडु, उड़ीसा, कर्नाटक सभी जगह पाई जाती है। इसमें फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। तिरपन नंबर सवाल है, सिंधु गंगा के मैदान की नई जलोढ़ को किस नाम से जाना जाता है? देखिए जलोढ़ मिट्टी है जो भारत में सबसे ज़्यादा पाया जाता है फ्रेंड्स, जो गेहूं की खेती के लिए और चावल धान की खेती के लिए उपयुक्त माना जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, चावल और गेहूं के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सा है? तो आपका जलोढ़ मिट्टी है। जलोढ़ मिट्टी भारत में सबसे अधिक पाया जाता है। और जो नए जलोढ़ है फ्रेंड्स उसको क्या कहा जाता है? तो नई जलोढ़ को आपको क्या खादर कहा जाता है, और जो पुराने जलोढ़ होते हैं उसे बांगर कहा जाता है। तो तिरपन नंबर सवाल का राइट आंसर क्या होकर है, सिंधु गंगा के मैदान की नई जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा तिरपन का? तिरपन का ए हो जाएगा, उसे खादर मिट्टी भी कहा जाता है। बाघ परियोजना कब आरंभ की गई थी? चौवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका उन्नीस सौ तिहत्तर में, ठीक है, याद रखिएगा। बाघ परियोजना का आरंभ उन्नीस सौ तिहत्तर में किया गया था। ऑप्शन नंबर आपका एक करेक्ट आंसर होगा। एक क्वेश्चन पूछा जाता है हाथी परियोजना, बाघ परियोजना उन्नीस सौ तिहत्तर में और हाथी परियोजना कब फ्रेंड्स? तो आपका उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में आपको आरंभ किया गया था, यानी ऑप्शन ये भी याद रखिएगा हाथी परियोजना के बारे में। चलिए अगला सवाल देखते हैं। पचपन नंबर सवाल है कि भारत में यूरेनियम कहाँ पाया जाता है? यूरेनियम पचपन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो सिंहभूम, ठीक है। भारत में यूरेनियम है जो झारखंड में सिंहभूम पड़ता है ना, तो झारखंड के सिंहभूम जिले में प्राप्त होता है। Option number C correct answer है। अगला सवाल आपका, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। महादेव पहाड़ियाँ, सह्याद्री पर्वत, सतपुड़ा पर्वत श्रेणी, तीन दिया हुआ है आपका। उपयुक्त का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम कौन सा है? उत्तर से दक्षिण की ओर कह रहा है ना, पचपन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका एक तीन दो, यानी उत्तर से दक्षिण एक तीन दो, यानी महादेव पहाड़ियाँ, उसके बाद में सतपुड़ा पर्वत श्रेणी, उसके बाद में सह्याद्री पर्वत। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। संतावन नंबर सवाल को देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसकी जनसंख्या उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक है? संतावन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी महाराष्ट्र इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
2011 जनगणना के अनुसार आपका जनसंख्या उत्तर प्रदेश के बाद महाराष्ट्र हो जाएगा। Option number B correct answer हो जाएगा फ्रेंड्स। देखिए पहला स्थान पर उत्तर उत्तर प्रदेश, दूसरा पर महाराष्ट्र और तीसरा स्थान पे अपना बिहार आता है, चौथा पे पश्चिम बंगाल और पांचवा पे आंध्र प्रदेश। तो दो तीन तक तो जरूर याद रखिएगा फ्रेंड्स। पहला पे उत्तर प्रदेश, दूसरा में महाराष्ट्र और तीसरा में आपका बिहार आता है। क्वेश्चन एक बार फिर से सुन लें कि जनगणना 2011 के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसकी जनसंख्या उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक तो उत्तर प्रदेश, उसके महाराष्ट्र, उसके बाद में बिहार हो गया फ्रेंड्स, उसके बाद में पश्चिम बंगाल, उसके बाद में आंध्र प्रदेश। दस डिग्री चैनल पृथक करता है, पहले भी बता चुका हूँ, गेस करिए। दस डिग्री चैनल जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह से संबंधित है ना, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसको पृथक करता है? अंडमान को निकोबार से अलग करता है, अंडमान को निकोबार से अलग करता है दस डिग्री पृथक चैनल। उनसठ नंबर, ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? चलिए इसका जवाब फटाफट गेस करें तो Tsangpo, option number D correct answer होगा। इनमें से पंचायत समिति का अंग कौन है? पंचायत समिति का अंग इसमें पूछा जा रहा है। साठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पंचायत समिति में आपका प्रमुख, पंचायत समिति क्या होता है? प्रमुख ना, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इकसठ नंबर सवाल को देखिए, किसी विशेष वर्ग या समूह के हितों को बढ़ावा देने वाले संगठन को किस नाम से पुकारा जाता है? तो इसका हो जाएगा आपका किसी विशेष वर्ग या समूह के हितों को बढ़ावा देने के हित समूह से पुकारा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। सर्वोच्च न्यायालय ने किस मुकदमे में यह बनाए रखा कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है? कौन सा? कौन कौन सा मुकदमे में? बासठ का। सर्वोच्च न्यायालय ने किस मुकदमे में यह बनाए रखा कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है? बासठ का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बेरूबारी मुकदमा में। तिरसठ नंबर सवाल को देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ की राजकाज की भाषाएं क्या है? ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ की। तिरसठ नंबर सवाल की क्या होगा फ्रेंड्स? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए होगी। संयुक्त राष्ट्र संघ की राजकाज की भाषाएं हैं जो अंग्रेज, तिरसठ का ही हो जाएगा अंग्रेजी, फ्रेंच, चीनी, रूसी, अरबी एवं स्पेनिश हो जाएगा। ठीक है, तिरसठ नंबर सवाल का इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ की राजकाज की टोटल छह भाषाएं हैं जिसमें अंग्रेजी, फ्रेंच, रूसी, स्पेनिश, चीनी और अरबी है। और इसकी स्थापना जो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुआ था सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में हुआ था फ्रेंड्स। कब हुआ था? 24 अक्टूबर, याद रखिएगा 24 अक्टूबर 1945 में आपका इसकी स्थापना हुआ था। इसलिए प्रत्येक वर्ष 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र स्थापना दिवस मनाया जाता है। और अगर पूछा जाए कि आपका संयुक्त राष्ट्र संघ की मुख्यालय कहाँ है तो इसका न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय स्थित है, याद रखिएगा। ठीक है, तो तिरसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर राजकाज की भाषाएं टोटल छह भाषाएं हैं।
चौंसठ नंबर सवाल आपका है कि संयुक्त राष्ट्र यूएन की स्थापना किस दिन हुई थी? चलिए गेस करें फ्रेंड्स, यूनाइट संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? अभी मैंने बताया। चौंसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ना, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को। पैंसठ नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि how to avoid a climate disaster पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, गेस करें। How to avoid a climate disaster, पैंसठ का correct answer option number B हो जाएगा, बिल गेट्स के द्वारा ये लिखा गया है, how to avoid a climate disaster. छियासठ नंबर सवाल देखें, संस्कृति मंत्रालय द्वारा हाल ही में राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव के दसवें संस्करण का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। छियासठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी आपका मध्य प्रदेश। सड़सठ नंबर सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा पौधे के तने के माध्यम से प्रजनन करता है? चलिए, पौधे के तने के माध्यम से प्रजनन कौन करता है? तो देखिए गुलाब के फूल का कली लगाया जाता है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी तने से होता है ना, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। जी का मान। अड़सठ नंबर सवाल पढ़ देता हूँ, गेस करिएगा। विषुवत रेखा पर अधिक और ध्रुवों पर कम होता है, पृथ्वी के केंद्र की ओर जाने पर कमता है, पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर बढ़ता है, नियत रहता है। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स कि जी का मान होता है, जो गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है, वो पृथ्वी की केंद्र की ओर जाने पर क्या होता है, कम होता है, ठीक है। केंद्र की ओर जैसे सेंटर की ओर जाइएगा कम होते जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए तो क्या होगा, विषुवत रेखा पर कम होगा, ध्रुव पर इसका मान क्या होता है, अधिक होता है, याद रखिएगा। उनहत्तर नंबर सवाल को देखिए कि इनमें से कौन सबसे लंबी नदी है जिसका उद्गम भारत में है? कौन सा नदी सबसे बड़ी नदी है जिसका उद्गम है जो आपका भारत में है फ्रेंड्स? तो गंगा सबसे लंबी नदी है जिसका उद्गम भारत में है, सबको पता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला सवाल को देखते हैं, सत्तर नंबर सवाल को देखिए। सत्तर नंबर सवाल है सी ए ओ का सूत्र इकाई द्रव्यमान है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, कैल्शियम ऑक्साइड का। तो सत्तर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी होगा, छप्पन, छप्पन ही हो जाएगा। अगला सवाल को देखते हैं, धोवन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? इकहत्तर नंबर सवाल का गेस करिए, धवन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो इकहत्तर नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, धोवन सोडा का रासायनिक सूत्र आपका ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा friends, N A two C O three into ten H two O. इकहत्तर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, धवन सोडा। चलिए अगला सवाल देखते हैं, कॉफी बोर्ड ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बहत्तर का correct answer option number C Bengaluru में है। अगला है, गति का प्रथम नियम की परिभाषा देता है, किसका देता है? देखिए बहुत बार बताया हूँ फ्रेंड्स, और सिलेबस के अनुसार जो Bihar police fireman का मैं बताया हूँ उसमें न्यूटन के गति के बारे में सभी मैं बता दिया हूँ कि न्यूटन के जो प्रथम गति नियम है उससे क्या परिभा किसका परिभाषा मिलता है, तो बल का परिभाषा मिलता है, ऑप्शन नंबर बी। अगर पूछे कि न्यूटन किस गति नियम, न्यूटन के किस गति नियम से बल का व्यंजक यानी फार्मूला या सूत्र प्राप्त होता है? तो न्यूटन का द्वितीय गति नियम से बल का सूत्र या व्यंजक प्राप्त होता है। लेकिन बल की परिभाषा है जो आपका न्यूटन के प्रथम गति के नियम से प्राप्त होता है, जिसे जड़त्व का नियम भी कहा जाता है। चौहत्तर नंबर सवाल को देखिए, ग्रैंड स्लैम शब्द किससे संबंधित है? चौहत्तर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन है लॉन टेनिस से संबंधित है। पचहत्तर नंबर सवाल को देखिए, ध्वनि खाली स्थान का एक रूप है जो सुनने की अनुभूति पैदा करती है। पचहत्तर का correct answer option number A होगा, यांत्रिक ऊर्जा, ठीक है। ध्वनि यांत्रिक ऊर्जा का एक रूप है जो सुनने की अनुभूति पैदा करती है। छिहत्तर नंबर, जो किसी का उपकार ना माने उसे क्या कहते हैं? गेस करें। छिहत्तर नंबर सवाल का ये आपका हिंदी से क्वेश्चन है फ्रेंड्स। इसी तरह से आपको Bihar police fireman में मिक्स करके प्रश्न पूछा जाएगा, हिंदी, अंग्रेजी और मैथ और जीके जीएस। छिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा? छिहत्तर का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जिस जो किसी का उपकार न माने उसे कृतधन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी क्या कहा जाता है उसे? कृतधन। सतहत्तर नंबर सवाल को देखिए, राम खाना खाएगा, इस वाक्य का कर्म वाच्य रूप क्या होगा? राम खाना खाएगा, सतहत्तर का हो जाएगा राम के द्वारा खाना खाया जाएगा, यानी कि आपका ये एक्टिव वॉइस में है, ये पैसिव वॉइस में है, ठीक है फ्रेंड्स। तो कर्म पैसिव वॉइस में क्या हो जाएगा इसका? राम के द्वारा खाना खाया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सतहत्तर का करेक्ट आंसर है। अठहत्तर नंबर सवाल को देखिए कि कुत्ते ने बिल्ली को मारा, इस वाक्य में बिल्ली को कौन सा कारक है? ठीक है, बिल्ली को, तो कर्ता ने कर्म को होता है फ्रेंड्स। सवाल नंबर अठहत्तर का क्या हो जाएगा? कर्म कारक, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, कर्म कारक। चलिए सवाल नंबर सेवेंटी नाइन देखिए, इनमें विशेषण कौन है? विशेषण कौन सा गेस करिए। विशेषण जो किसी वस्तु या व्यक्ति का क्या विशेषता बताता है ना, तो इसका क्या, क्या हो जाएगा विशेषण? कौन विशेषता बता रहा है इसमें? बालक बता रहा है, लिखा बता रहा है, क्योंकि बता रहा है, गोल बता रहा है, गोल, लंबा, चौड़ा, चपटा, ये क्या विशेषण बता रहा है। जैसे कि गे गेंद है जो गोल होता है तो उसका विशेषता बता रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। छड़ी लंबी होती है, ठीक है, तो लंबी हो गया, विशेषण हो गया, तो गोल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। शेर का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? शेर का क्या होता है? शेरनी। अस्सी का गेस करें फ्रेंड्स क्या होगा? शेरनी ना, ऑप्शन नंबर सी। इक्यासी, निम्न कण एक ही गतिज ऊर्जा के साथ चल रहे हैं, उसमें सबसे अधिक संवेग किसका होगा? इक्यासी नंबर सवाल कि निम्न कण एक ही गतिज ऊर्जा के साथ चल रहे हैं, यानी इलेक्ट्रॉन, ड्यूट्रॉन, अल्फा और प्रोटॉन सभी एक ही गतिज ऊर्जा के साथ चल रहे हैं, तो इनमें सबसे अधिक संवेग किसका होगा? इक्यासी का हो जाए अल्फा कण का है जो संवेग सबसे अधिक होगा, ठीक है, यानी संवेग यानी गतिज ऊर्जा एक तरह से कह सकते हैं। चलिए अगला सवाल है, जंग रोधी इस्पात के निर्माण में इस्पात का मिश्रा मिश्रात्वन किससे होता है? यानी कि जंग रोधी इस्पात जो बनाया जाता है तो उसमें क्या क्या मिलाया जाता है? बिरासी का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, क्रोमियम और निकेल मिलाया जाता है। तिरासी नंबर सवाल देखिए, इसी टाइप से आपको घुमाने के लिए करेगा।
मॉडरेट क्वेश्चन। जैसे कैसे दिया है, जंग रोधी इस्पात के निर्माण में इस्पात का मिश्रात्वन किससे होता है? तो क्रोमियम और निकेल से होता है। अम्लीय वर्षा में प्रायः क्या अधिक मात्रा में होता है? अम्लीय वर्षा किससे होता है फ्रेंड्स? तो एसओ टू याद रखिएगा और एनओ टू के कारण होता है। तो इसमें कौन सा अम्ल निकलता है फ्रेंड्स? चलिए तिरासी का बहुत बार बता चुका हूँ, गेस करिए। तो अम्लीय वर्षा में सल्फ्यूरिक अम्ल है जो अधिक मात्रा में होती है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तिरासी का। चौरासी नंबर सवाल है, फ्रियॉन का प्रयोग निम्नलिखित में से किस रूप में किया जाता है? गेस करें। कीटनाशी के रूप में, शाकानाशी के रूप में, प्रशीतक के रूप में, कवकनाशी के रूप में। फ्रियॉन का किसका हो जाएगा? तो शीतनाशी ना, प्रशीतक ना, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए पचासी नंबर सवाल को देखते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण किसके द्वारा होता है? नाइट्रोजन का पारिस्थितिकी तंत्र में पचासी का करेक्ट आंसर होगा केचुआ, जिसे किसानों का मित्र भी कहा जाता है। याद रखिएगा फ्रेंड्स, किसानों का मित्र केचुआ कहा जाता है, इसी के द्वारा नाइट्रोजन का परिसंचरण पारिस्थितिकी तंत्र में होता है। तो केचुआ इसका करेक्ट आंसर होगा। कवक, फंगी, फंगस द्वारा फैलने वाली बीमारी कौन है? चलिए गेस करिए, कवक के द्वारा कौन सा बीमारी फैलती है? छियासी नंबर सवाल का राइट आंसर होगा आपका रिंग वर्म होता है जो फ्रेंड्स, ठीक है, रिंग वर्म जिसे वलय कृमि कहते हैं, वो फंगस के द्वारा आता है। ऑप्शन नंबर बी छियासी का राइट आंसर हो जाएगा। सतासी नंबर सवाल, मानव त्वचा को रंग देने वाला वर्णक कौन है? हमारे त्वचा का कलर है जो काला या गोरा होता है या भूरा होता है, जो भी होता है फ्रेंड्स, किसके कारण होता है? तो मानव त्वचा को रंग कौन देता है? मेलानिन देता है ना। ऑप्शन नंबर ए सतासी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अट्ठासी नंबर सवाल को देखते हैं। अट्ठासी नंबर सवाल आपका है फ्रेंड्स, भुगतान करने के लिए विभिन्न करेंसी के बीच जो दर होता है उसे कहते हैं। अट्ठासी का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो देखिए भुगतान करने के लिए विभिन्न करेंसी के बीच जो दर होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो विनिमय दर कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। छियासी नंबर सवाल देखें कि अस्थिर विनिमय दरों का निर्धारण करता है, अस्थिर विनिमय दरों का निर्धारण करता है। 89 का correct answer option number B मौद्रिक अधिकारी अर्थात केंद्रीय बैंक। नब्बे नंबर सवाल को देखें कि बजट, बजट सरकार के आय व्यय का वार्षिक कथन होता है जिसे पेश कौन करते हैं? चलिए तो गेस करिए। नवासी नंबर देखिए इकोनॉमिक्स का बहुत इंपॉर्टेंट सवाल याद रखें इसे भी कि स्थिर विनिमय दरों का निर्धारण करता है कौन करता है? तो आपका ये नवासी का था जो क्या फ्रेंड्स, मौद्रिक अधिकारी और अर्थात मौद्रिक अधिकारी अर्थात केंद्रीय बैंक है जो करता है, ठीक है। स्थिर विनिमय दरों का निर्धारण केंद्रीय बैंक यानी मौद्रिक अधिकारी करता है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए ये भी इकोनॉमिक्स का है कि बजट सरकार के आय व्यय का वार्षिक कथन होता है जिसे पेश कौन करता है? तो कौन करेगा? वित्त मंत्री, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर। इक्यानवे, भारत के चौदह प्रमुख व्यवसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, किस वर्ष किया गया था फ्रेंड्स? इक्यानवे नंबर सवाल को, तो चौदह प्रमुख व्यवसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण आपको जुलाई, याद रखिएगा महीना भी, जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया था, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
बानवे नंबर सवाल को देखिए, हमारे देश में खाद्य असुरक्षित व्यक्तियों की संख्या सबसे अधिक है, कौन सा जिला में, कौन सा राज्य में? तो आपका ओडिशा में हो जाएगा। हमारे देश में खाद्य असुरक्षित व्यक्तियों की संख्या सबसे अधिक ओडिशा में है। तिरानवे नंबर सवाल को देखिए, हम तारे को टिमटिमाते हुए देखते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए तारे से संबंधित एक प्रश्न हमेशा पूछा जाता है, ठीक है, कि तारे पे फंक्शन क्या हो रहा है, तारे टिमटिमाते हैं क्यों, तारे का रंग है जो किसका सूचक होता है। तो तीनों का कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा फ्रेंड्स, कौन सा प्रश्न पूछा जाएगा किसे भी नहीं पता है, इसलिए मैं बोलता हूँ हर एक चीज़ का कॉन्सेप्ट क्लियर रखे। तो चलिए पहले यहाँ देखते हैं हम लोग तारे को टिमटिमाते हुए देख पाते हैं किसके कारण, तो तिरानवे नंबर सवाल का ये प्रकाश का अपवर्तन के कारण होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए तारे का रंग है जो किसका सूचक है फ्रेंड्स, तो उस तारे का रंग है जो किसका, तो तापमान का सूचक है, ठीक है। तारे का जो रंग होता है वो दूरी का सूचक नहीं है, तापमान का सूचक है। तारे पर कौन सा फंक्शन होता है, तो नाभिकीय संलयन प्रक्रिया होता है। तो तिरानवे का हो जाएगा प्रकाश के अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते हैं। चौरानवे नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है? सबसे अच्छा सुचालक क्या है फ्रेंड्स, गेस करें। उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक, चार ऑप्शन आपका दिया हुआ है चौरानवे नंबर सवाल का, तो हो जाएगा आपका समुद्र का पानी, ठीक है, जिसमें सोडियम क्लोराइड की मात्रा अधिक है, वो आपका उष्मा का अच्छा सुचालक होता है। यही ना बोल रहा है फ्रेंड्स आपका, क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा उष्मा का अच्छा सुचालक होता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा चौरानवे का ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी समुद्र का पानी उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है ऑप्शन के हिसाब से। पंचानवे नंबर सवाल, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में ट्यूनेशिया का राष्ट्रपति चुना गया है? पंचानवे का correct answer option number C हो जाएगा, कैस सैयद को चुना गया है, पंचानवे का सी। छियानवे नंबर सवाल देखिए अंग्रेजी से है, choose the correct suffix in the given sentence. Suffix मतलब क्या होता है, प्रत्यय होता है जो शब्द के बाद में लगता है। इट वाज हिज सिर फुलिश, तो फुलिशनेस हो जाएगा फ्रेंड्स, फुलिशलेस नहीं फुलिशनेस हो जाएगा इसमें, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संतानवे number, choose the correct prefix in the given sentence, यानी कि आपका अभी उपसर्ग के बारे में पूछा जा रहा है, तो the boss told me to क्या हो जाएगा यहाँ पर, down right, re write, up right, in right, यहाँ हो जाएगा री राइट हो जाएगा, option number A, the boss told me to rewrite the report. अंठानवे नंबर सवाल आपका है फ्रेंड्स कि उसकी आवाज़ बहुत प्यारी है, तो क्या हो जाएगा, हिज वॉइस प्यारी है ना, तो हिज, हिज वॉइस क्या होगा, इज वेरी स्वीट ना। अंठानवे नंबर सवाल का उसकी आवाज़ बहुत प्यारी है, तो his voice is very sweet, option number A. निन्यानवे नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स आपका कि choose correct preposition in the sentence below. He felt pity, pity हमेशा फोर पोजीशन लेता है, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा पीटी फोर होता है। He felt pity for the poor, ठीक है, यानी उसको मतलब गरीब के प्रति दया अनुभव हुआ। निन्यानवे का correct answer option number C हो गया। सौ नंबर सवाल करा choose the correct spelling, of the word given below committee. Committee कैसा लिखा है? देखिए इसमें ऐसे डायरेक्ट पता चला है एम छूटा हुआ, डबल एम होता है ना, यानी इसका right answer option number A हो जाएगा। सी ओ डबल एम आई फिर डबल टी और ई होता है। देखिए इसमें कमिटी में किस तरह से होता है, फिर सौ नंबर सवाल का दिए गए। देखिए इसमें आपका डबल एम भी होता है, डबल टी भी होता है और डबल ई भी होता है, यानी ऑप्शन नंबर सौ का सी करेक्ट आंसर होगा। तो ये जरूर कमेटी का याद रखिएगा, जिसमें देखिए तीन ऐसे लेटर है जो आपका डबल आ रहा है, डबल एम, डबल टी और डबल ई। तो ये सौ प्रश्न का फुल practice set था फ्रेंड्स Bihar police fireman के लिए। और ये सभी जो जीके जीएस है जो फ्रेंड्स आपका सभी में काम आएगा। मैं बार बार कहता हूँ कि जीके जीएस कॉमन रहता है, इसलिए सभी तरह के practice set आप लोग प्रत्येक दिन करें और प्रत्येक दिन एक practice set करें। साढ़े आठ बजे आपको वो चैनल पर फ्रेंड्स स्टडी फॉर कंपटीशन, जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देता हूँ, साढ़े आठ बजे लाइव क्लास में वहाँ पर आप लोग जुड़िएगा। अभी इस पर लाइव क्लास ले रहा हूँ, जब इसका डेट घोषित होगा फ्रेंड्स तो दोनों पर दो टाइम आपको लाइव क्लास प्रोवाइड कराया जाएगा। और सिलेबस के अनुसार जो क्वेश्चन बचा हुआ है आपका फ्रेंड्स सभी विषय का टाइप हो रहा है, उसको भी जल्द मैं एग्जाम के पहले दस दिन पहले तक मैं खत्म करवा दूंगा, तो उस चैनल पे जरूर जुड़िएगा। और बाकी बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो वेबसाइट पे जाते हैं फ्रेंड्स, जीके Mastermind dot com सबको पता है, यानी कि आप जीके मास्टरमाइंड लिखिएगा तो मेरे वेबसाइट पर जाइएगा, जहाँ पर बहुत सारा लाइव क्लास का मॉक टेस्ट है फ्री, वहाँ पर जाकर के प्रत्येक दिन जो प्रैक्टिस कर रहे हैं फ्रेंड्स उनका जीके जीएस बहुत मजबूत हो रहा है, तो आप लोग भी जाकर प्रैक्टिस जरूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स साढ़े आठ बजे उस चैनल पर आप लोग से मिलते हैं। देखने के लिए वीडियो थैंक यू, धन्यवाद।